जैसे रादे कृष्णा कैसे आप लोग उम्मेद करता हूँ सब ठीक और एक दम मस्त होंगे जी तो देखिए सर्दिया है और पालक पनीर ना बने ऐसा हो नहीं सकता पता है आपको तो देखिए आज बनाएंगे बिना प्याज और लसुन के पालक पनीर ठीक है जी तो देखि खराब है और नई तो दंडियों के साथ डाले तीक है टो दंडियों में सब कुछ है तो इसको अच्छी तरीके से बौय्ट करेंगे ठीक है तो अभी कैस करेंगे तेज और पालक डालने के बाद और उपर से ढकन लगा के इसको दो मिनिट पकाएंगे अच्छी तरीके से जब तक कि ये गल न जाए और बहुत जल्दी गल जाता है आपको पता है तो ये देखिए जी गैस कर देंगे तेज और बीच में एक बार चेक कर लें क्योंगे कभी कभी क्या होता है पानी क अब रहते हैं तो नीचे पत्ते चिपक सकते हैं ठीक है जी तो इस चीज का आप ज्यान दगें और बनाएंगे इतना टेस्टी और बिल्कुल अलग तरीके से और बिना प्याज और बिना लसून के एकदम स्पाइसी और रेस्टोरेंट इस्टाइल में आज पालक पनी ठीक तो देखिए जी जब तक पालक ठंडा हो रहा हैं रुकना नहीं ये टेम बरवाद नहीं करना है फटाबट तड़का लगाएंगे पहले ठीक है पालक पनीर का तड़का तो इतने पालक भी ठंडा हो जाएगा और इतने अमारा तड़का भी रेडी हो जाएगा ठीक है जी तो देखिए लोई की कड़ाई लिए मैंने पता ही आप कितना iron होता है है ना तो इसलिए आज लोई की कड़ाई में बनाएंगे देखिए तो देखिए जी सबसे पहले तो डालेंगे तेल ठीक है कड़ाई के अंदर ये देखिए कितना कम तेल में आज बनाएंगे है न और अभी अच्छी तरीके से तेल को गरम होने देंगे तो तेल देखिए जी गरम हो गया ठीक है और अभी क्या करेंगे देखिए तो जीरा साबुत है तेजपता है ठीक है और देखिए ये साबुत जीरा तेजपता डाल चीनी और जी काली मिट साबुत लिए और दो से तीन लोंग लिए मैंने तो एक साथ डाल देंगे ठीक है ऐस काली मिर्च को तेज पत्ते को थोड़ा सा रोष्ट होने देंगे गी के अंदर तेल के अंदर और यह देखिए जी अब क्या करेंगे अध्रक बारीक कटा हुआ ठीक है आप चाहें तो मिक्सी में भी पीश सकते हैं अध्रक टमाटर और हरी मिर्च एक साथ डालके तो ऐसा कु दो हरी मिर्चे हैं मिर्ची अपने हिसाब से ठीक है जी तीकी है तो कम डालें और नहीं पसंदें तो बिल्कुल ना डालें तो यह डाल दी जी देखिए हरी मिर्ची गैस कम पे थोड़ी देर इनको अच्छी तरीके से पकने देंगे ठीक है तो देखिए जी आप चाहें त तो टमाटर skip कर सकते हैं लेकिन थोड़ा चा टेस्ट लाने के लिए टमाटर मैं डाल रहा हूँ आज ठीक है जी तो देखिए एक टमाटर बड़े साइज का लिया है उसको बारी काट लिया है ठीक है और साथ में डाल देंगे जी नमक और नमक डालेंगे स्वात से और इस समय पर नमक डालने से टमाटर बहुत जल्दी कलते हैं और अच्छी तरीके से पक जाते हैं ठीक है जी तो यह देखिए नमक हिसाब से ठीक है अब अच्छी तरीके से इसको हमें टमाटरों को अच्छी तरीके से भूनना है और पकाना है ठीक है तो देखिए जी इस समय पर गै भी बन चुकी है तो देखिए जी पीश के भी डाल सकते थे लेकिन ऐसे डालने से बहुत अच्छा स्वाद आएगा ठीक है तो यह देखिए गरम मसाला चुटकी दो से तीन चुटकी बसा और देखिए जी धनिया पोडर तो डालेंगे एक चमबच ठीक है जी भरके उसके बा अच्छी तरीके से मिक्स करके भून लेते हैं तो देखिए जी मसाले अच्छी तरीके से भून चुके और देखिए तेल भी साइडों से मसाले टमाटर ने सब ने छोड़ दिया है थोड़ा सा पानी है बस इतना काफी है जी अच्छी तरीके से एक बाद पकाएंगे जी त कितना अच्छा एगदम सुन्दर बनकर तयार हो गया है तो प्यार महोबच से धीरे धीरे तड़के को पकने दें क्योंकि चितना भूणोंगे आप किसी चीज को अतना टेस्ट बहुत अच्छा आता है यह सब आपको पता है और देखिए जित प्यार से महोबच से तड़के को पकने दें तो देखिए तड़का होगे रेडी ठीक है अब लाते हैं अपने पालक को तो देखिए जी पीस लिया है मिक्सी में हमने पालक और ये तेखिए जी टाल देंगे और अभी मैंने इस पालक में पानी नहीं डाला है बिना पानी के पीस है ठीक है तो क् पक चुके है अच्छी तरीके से तो पालप में पाणी ही होता है पता है आपको तो गीला है तो आराम से पिस जाता है ठीक है? तब जो बचा हुआ पानी है हमने जिसमें पालप हो वाला था उस पानी को हम जितना हमें चाहिएगा आप बाद में एरजिस्ट करें executing ठीक है जी तो अब इसको अच्छी तरीके से बुनाई करें गे पालक की, मसालो की टमाटर के साथ, वा जी वा तो देखिए जी इस तरीके से अगर आप इसको पकाते हैं तो फिर ये किया मतलब बोईल होगा तो ये छीटे आएंगे इसमें से तो वो छीटे ना है तो आप इसको डखकन जरूर लगाएं ठीक है क्योंकि पानी है तो पता ही है आपको उबलेगा तो वो होगा ब देखिए डखकन रख दिया है और बीच-बीच में हिलाते रहेंगे और पकाते रहेंगे तो चलो जी देखिए पांस से साथ मिनट हो गए ठीक है तो देखिए डखकन लगा के पकाया है और देखिए कितने अच्छी तरीके से ये पक चुका है भून चुका है ठीक है पालक तो पानी था अब डालेंगे ठीक है इस सम्में पे उस पानी को हमें डालना है, जो भी हमारा पालक मिक्सी में जार में बचा हुआ है, पीष्टे समें लगा हुआ है, जो भी पानी था तो ये देखिए लिए, तो पानी आप अपने हिसाब से अरजिस्ट कर सकते हैं तो चलो जी देखिए अभी पनीर लिया है और इस तरीके से काट लिया आपको पताईए तो ये 200 ग्राम मैंने पनीर लिया है डाल देंगे देखिए इस तरीके से और अच्छी तरीके से एक बार करेंगे मिक्स और अभी पानी डाला है तो थोड़ी देर दो मिनट उबालेंगे इसको अच्छी तरीके से तो चलो जी देखिए दो मिनट अच्छे से ढकन लगा के इसको हमने पनीर के साथ पकाया और देखिए रंग उपर एकदम अच्छी तरीके से सब भुना हुआ पर और इसको मिलाएंगे तो इससे के ना एकदम पनीर में एकदम पढ़िया मक्खन वाला एकदम टेस्ट आजाता है ये देखिए जी कितना अच्छा लगने लग गया ना पनीर डालती देखिए कद्दू कस किया हुआ तो चरो जी देखिए पनीर अच्छी तरीके से मिक्स हो गया अच्छी तरीके से पक गया है बढ़िया तरीके से सब कुछ तयार हो चुका है अब कैस करेंगे बंद और निकाल लेंगे इसको एक बरतन में तो देखिए जी पालक पनीर सर्दियों में नहीं बनाया तो फिर क्या बनाया और वो भी बिना प्याज और लसुन के तो देखिए कितना पढ़िया एकदम मझेदार पनीर आज बनकर तयार हो गया जी पालक पनीर तो देखिए रेसेपी अच्छी लगी हो वीडियो पसंद आ अधे खृष्ष्णा